बीते दिन इस खबर ने खूब तहल का मचा दिया था कि 60 साल के आशीश विध्यारती ने 50 साल की रूपाली बरुआ संग शाधी कर ली आशीश और रूपाली की शाधी के बाद अब एक और आक्ट्रिस की शाधी की खबर सामने आ रही है लेकिन आक्ट्रिस ने 10 साल बड़े पती से नहीं 15 साल बड़े पती से नहीं बलकी 21 साल बड़े नेता संग शाधी रचाली है जिस आक्ट्रिस की हम बात कर रहे हैं उसकी शाधी को कई साल हो चुके हैं 10 साल बाद आक्ट्रिस ने अपनी लव स्टोरी पर बात की है असल में हम बात कर रहे हैं इश्क का रंग सफेद फेम आक्ट्रेस सनेहल राय की। सनेहल राय ने सालों बाद ये बताया कि उन्होंने 21 साल बड़े पॉलिटीशन से लव मैरिज की। सनेहल ने बताया कि मेरी शादी 10 साल पहले राजनेता माधवेंद्र राय से हुई मैंने अपनी शादी को कभी चुपाया नहीं लेकिन मैंने कभी इसके बारे में बात नहीं की। मैं एक अक्ट्रेस हूँ और मेरे लिए ये कहना जरूरी नहीं था कि अब मैं एक पॉलिटीश में हुई थी इसके बाद हमारा नंबर एक्सचेंज हुआ और मैंने उनके लिए कई सारे इवेंट्स भी होस्ट किये हमारी फामिली हम साथ साथ है मूवी वाली फामिली है मेरी सास बिल्कुल भी कड़क नहीं है सब मुझे बहुत प्यार करते हैं मैं मुंबई में रहती हूँ और वो मेरे सीरियल देखने के लिए काफी एकसाइटेड रहते हैं ससुराल में सभी मुझे बच्चों की तरह ट्रीक करते हैं हाला कि जब मैं शूट से लेट आती हूँ तो मेरे हस्बंड इस बात को लेकर थोड़ा परिशान हो जाते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि हमारी इंडस्ट्री में क्या-क्या होता है आगे अग्ड्रेस ने अपनी बात को पूरा करते हुए कहा कि कि साल का गैप अच्छा है ना हमने कभी एज गैप पर बात नहीं की लोग इसके बारे में जो चाहे बोल सकते हैं उनका काम ही बोलना है मैंने लाइफ में बहुत स्ट्रगल किया है मैं अपनी मा और बहन के साथ चॉल में रही हूँ इसलिए मैंने सिर्फ अपने काम पर फोकस किया मुझे लगता है कि जो इनसान आपको पसंद करेगा वो आपको वैसे ही अपनाएगा जैसे आप है मेरे पती ने मेरे जगडे देखे हैं और कभी हार ना मानने वाला आटिट्यूट भी देखा है और मैं जैसी हूँ उन्हें मुझे से वैसे ही प्यार है जिहां स्नेहल ने 21 साल बड़े राजनेता से शादी तो की लेकिन शादी करके स्नेहल काफी खुश भी है वैल येस स्नेहल राय ने आशीश विध्यारती की शादी के बाद सामने आने की हिम्मत की और दुनिया को ये बताने की हिम्मत की कि उनके पती राजनेता माधवेंद्र उनसे 21 साल बड़े है पाइनल काट नियूस टेस्क